Everyone, welcome to Pawni Study Point. आज Day 8 की सीरीज़ में हम पढ़ेंगे how to obtain non perfect cube root of any number. Previous video में हमने पढ़ा था perfect cube root किसी भी नंबर का, बड़ी से बड़ी डिजिट का, और आज हम पढ़ेंगे नॉन perfect cube root. तो नॉन perfect cube root से आप क्या समझते हो, कौन होते हैं नॉन परफेक्ट नंबर्स आपके? For example cube root of 29, cube root of 47, cube root of 130, ये सब आपके क्या कहलाते हैं? ये सब आपके नॉन परफेक्ट नंबर्स कहलाते हैं, राइट। अब हम सीखेंगे कि कैसे हम इनका क्यूब रूट, अ, बहुत ही जल्दी निकाल सकते हैं, ठीक है। इसको सीखने के लिए भी आपको वही चीज़ जो perfect cube root निकालने के लिए आनी चाहिए, सेम 1 से लेकर 10 तक के क्यूब्स तो आपको आने ही चाहिए। सी यहाँ पे दिए भी हुए हैं, ये 1 से लेकर 10 तक के क्यूब्स, राइट। तो इन क्यूब्स को देख के आप पहचान सकते हो, आप ट्रिक लगा के तुरंत ही कैलकुलेट कर सकते हो कुछ सेकंड्स में ही किसी भी क्यूब रूट को, चाहे वो परफेक्ट हो चाहे वो नॉन परफेक्ट हो। तो परफेक्ट हम बता चुके हैं, आज हम बात करेंगे नॉन परफेक्ट की, राइट। तो नॉन परफेक्ट की अब देखो यहाँ पे दिया हुआ है कि non perfect cube root of any number निकालने के लिए आपको बस क्या आना चाहिए, एक formula. If you know this formula then you can easily calculate the value of cube root, कोई भी नॉन परफेक्ट नंबर हो उसका। तो ये फॉर्मूला क्या लिखा है कि cube root of x plus minus y equals to cube root of x plus minus y upon three a square. Now I will explain you this in briefly कि ये फॉर्मूले से आप कैसे क्यूब रूट को निकालोगे, ठीक है। तो सपोज यहाँ पे देखो दे रखे हैं क्वेश्चंस, तो पहला दे रखा है 67, तो चलो 67 ही ले लेती हूँ। दे रखा है cube root of 67। 67 क्या ये कोई perfect cube है नंबर है? नहीं है, ये नॉन परफेक्ट है। मतलब 67 को अगर देखो तो आप हमेशा नॉन perfect cube जो होगा उसका जो क्यूब रूट निकलेगा ना वो हमेशा डेसिमल में निकलेगा। रिमेंबर दिस, हमेशा नॉन परफेक्ट नंबर डेसिमल में निकलेगा, ठीक है। अच्छा, अब क्योंकि ये डेसिमल में निकल रहा है अब हम निकालेंगे cube root sixty seven का। तो हमारा पहला स्टेप जो है ना, फर्स्ट स्टेप, कि हमको सिक्सटी सेवन को ब्रेक कर देना है, हमको इसको ब्रेक करना है दो नंबर्स में, और उन दो नंबर्स में एक नंबर ऐसा होना चाहिए जिसका परफेक्ट क्यूब बन रहा हो, जिसका क्या बन रहा हो, परफेक्ट क्यूब बन रहा हो। इसके लिए आपको क्या आना चाहिए, आपको वन से लेके टेन तक के क्यूब्स आने चाहिए। तो अब नंबर आपको क्या दे रखा है, सिक्सटी सेवन, ठीक है। तो सिक्सटी सेवन देखो परफेक्ट क्यूब कहाँ बन रहा है, सिक्सटी सेवन के नंबर के आसपास, ऑब्वियसली कहाँ बन रहा है, सिक्सटी फोर बन रहा है, राइट। तो हम क्या करेंगे, सिक्सटी सेवन को ऐसे तोड़ेंगे कि सिक्सटी फोर एक नंबर बने, और जब सिक्सटी फोर एक बन गया तो दूसरा क्या बनेगा, three. Sixty four plus three is equal to sixty seven. तो ये हो गया आपका पहला स्टेप, ठीक है, आपको ब्रेक करना है, ओके। दूसरा स्टेप जो है आपका, उसमें आपको क्या करना है कि, अ, अब आपने ब्रेक तो कर दिया, अब जो फॉर्मूला आपको दिया था वो आपको याद रखना है। फॉर्मूला क्या था, under root x plus minus y is equal to cube root, cube root of x plus minus y upon three a square. ये फॉर्मूला था आपका, यही तो फॉर्मूला था, मेन फॉर्मूला, राइट। अच्छा, अब ये सिक्सटी फोर और थ्री में जब आपने ब्रेक किया सिक्सटी सेवन को, तो सिक्सटी फोर क्या बन गया, एक्स बन गया। हमने कहा था ना एक ऐसा नंबर लेंगे जिसमें परफेक्ट क्यूब निकले, और ये क्या बन गया, वाई बन गया। अच्छा ठीक है, अब आप मेरे को बोलोगे कि एक्स मिल गया, वाई मिल गया, पर ये ए क्या है, what is this ए? तो ये ए को निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इस ए को निकालने के लिए आपको ए की वैल्यू निकलती है क्यूब रूट ऑफ एक्स। जो एक्स का क्यूब रूट आएगा वो आपकी ए की वैल्यू होगी, और आप जब ए का स्क्वायर कर दोगे तो आप एक्स का भी स्क्वायर कर दोगे, जो भी आपका आएगा, राइट। एग्जाम्पल से समझो, ज़्यादा अच्छे से समझोगे। यहाँ दे रखा है cube root of sixty seven. पहला स्टेप आपने क्या किया, आपने ब्रेक कर दिया, आपने क्या किया, सिक्सटी फोर प्लस थ्री कर दिया, ठीक है। जब आपने प्लस का साइन लिया है तो आप फॉर्मूले में भी प्लस का ही अप्लाई करोगे, मतलब कि आपने इसको कैसे तोड़ा, ये आपका एक्स बन गया, ये आपका वाई बन गया, तो यही तो बना, राइट। अब इस फॉर्मूले को कैसे खोलोगे, cube root of x plus minus नहीं लगेगा क्योंकि प्लस चल रहा है तो यहाँ भी प्लस ही रहेगा, यहाँ माइनस नहीं लगेगा, ये माइनस नहीं है।
ठीक है, और cube root of x plus y upon three a square. Cube root of x मतलब एक्स की वैल्यू कितनी है, सिक्सटी फोर, तो cube root of sixty four plus y कितना है, थ्री, तो three upon three into a की वैल्यू कितनी आएगी, देखो ए मैंने क्या बताया था, ए निकालते कैसे हैं, cube root of x से, तो cube root of x कितना है, सिक्सटी फोर यानी फोर, तो ए स्क्वायर की वैल्यू कितनी आ गई, सिक्सटीन, तो ए स्क्वायर की जगह सिक्सटीन रख दो, थ्री को थ्री से कैंसिल करो, वन किया, जब थ्री को सिक्सटीन से कैंसिल किया तो ये आया, और उसके बाद जब इसको सॉल्व करोगे कि cube root of sixty four is four plus minus one upon sixteen is zero point zero six, बस दो डिजिट में ही आपका आंसर आ जाएगा। और यहाँ आपका आंसर देखो आ गया four point zero six approximately cube root निकल के आएगा सिक्सटी सेवन का। अभी भी नहीं समझ में आया तो नेक्स्ट एग्जाम्पल फिर से देखो, फिर और अच्छे से समझ में आ जाएगा। ठीक है, दूसरा दे रखा है वन थर्टी, तो वन थर्टी, वन थर्टी को कैसे ब्रेक करें कि हमें परफेक्ट क्यूब नंबर भी एक मिल जाए। वन थर्टी को कैसे ब्रेक करें, कुछ नहीं, one twenty five plus five कर दो। वन ट्वेंटी फाइव का क्यूब रूट क्या होता है, फाइव होता है, तो simple one twenty five plus five में मैंने क्या किया, ब्रेक कर दिया, कर दिया। ठीक है, अब क्या करोगे, अब इसका फॉर्मूला लिखोगे, तो फॉर्मूला क्या होता है, cube root of x plus y upon three a square. A की वैल्यू कैसे निकालोगे, ए, ए आपको पता है ऐसे निकलती है, तो ये कितनी आएगी, एक्स की वैल्यू वन ट्वेंटी फाइव, तो cube root of one twenty five कितना होता है, फाइव होता है। ए आपका फाइव आ गया, तो ए स्क्वायर कितना आया, ट्वेंटी फाइव। ए स्क्वायर कितना आया, ट्वेंटी फाइव आया ऑब्वियसली, राइट। अच्छा निकालो cube root of one thirty, आपने इसको ब्रेक किया one twenty five plus five में, आपने फॉर्मूला अप्लाई किया। जब आपने फॉर्मूला अप्लाई किया तो आपने देखा कि cube root of one twenty five plus y upon three, a की वैल्यू कितनी आ रही थी, फाइव, और ए स्क्वायर मतलब ट्वेंटी फाइव, राइट। तो आपने क्या किया, फाइव से फाइव काटा, ठीक, तो यहाँ क्यूब रूट था वन ट्वेंटी फाइव का, यानी five plus one upon fifteen ये आ रहा है, तो five plus one upon fifteen करो तो डेसिमल में कितना आ रहा है, जीरो पॉइंट जीरो सिक्स। सिर्फ दो डिजिट वैल्यू देते हैं डेसिमल के बाद वाली, उसके बाद वाली हम कंसिडर नहीं करते, अप्रॉक्सीमेशन में इतना ही क्यूब रूट आता है। चेक करो आंसर, क्या फाइव पॉइंट ज़ीरो सिक्स को जब आप क्यूब निकालोगे इसका तो क्या approximate value one twenty nine point कुछ आ रही होगी जो राउंड ऑफ करके वन थर्टी बन जाएगी? आ रही होगी, डेफिनेटली आ रही होगी, क्योंकि यही एक तरीका है जिससे आप जल्दी नॉन perfect cube root को भी निकाल सकते हो। एक और देखो थ्री थर्टी थ्री। अब ऐसा ज़रूरी नहीं है कि हर बार एडिशन ही हो, ऐसा ज़रूरी नहीं है। आप ऐसा नंबर देखो जो पास में हो, लाइक एग्जाम्पल थ्री थर्टी थ्री यहाँ दे रखा है। अब थ्री थर्टी थ्री में देखो कि सेवन का क्यूब क्या होता है, थ्री फोर्टी थ्री होता है, ठीक है। एट का क्यूब क्या होता है, एट का क्यूब तो फाइव हंड्रेड ट्वेल्व होता है। कितना ऐड करोगे कितना कम करोगे, सिक्स का भी देख लो टू हंड्रेड सिक्सटीन है, तो क्या टू हंड्रेड सिक्सटीन में ऐड करोगे उतने नंबर के थ्री थर्टी थ्री आ जाए? नो, ये कॉन्सेप्ट नहीं लगाना है अपने को, अपने को पास वाला देखना है, नियरेस्ट, राइट। नियरेस्ट देखने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें थ्री फोर्टी थ्री को देखना पड़ेगा जो थ्री थर्टी थ्री के आसपास है। थ्री फोर्टी थ्री को थ्री थर्टी थ्री बनाने के लिए हमें क्या ट्रिक लगानी पड़ेगी? कुछ नहीं, थ्री फोर्टी थ्री में आप टेन को माइनस कर दो, थ्री थर्टी थ्री आपका अपने आप आ जाएगा, राइट। तो अब अगर आपको थ्री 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 का निकालना है तो आपने इसको कैसे ब्रेक किया, three four three minus ten में ब्रेक किया, ठीक। अब जब इसमें ब्रेक किया तो अब आप फॉर्मूला जो अप्लाई करोगे ना, फॉर्मूला वो ध्यान से देखना। आप ये फॉर्मूला अप्लाई करोगे एक्स माइनस वाई वाला, ठीक है। इसमें क्या होगा, cube root of x minus, क्यों माइनस आया, क्योंकि हम यहाँ माइनस अप्लाई कर रहे हैं इसलिए, बाकी तो सेम रहेगा अपॉन थ्री ए स्क्वायर। ए की वैल्यू कैसे निकालते हैं, ए की value cube root of x, x यहाँ पे कितना है, एक्स ये बना वाई ये बना, तो एक्स है थ्री फोर्टी थ्री। एक वैल्यू तो ऐसी लेनी होती है ना जो perfect cube हो, ताकि एक ही वैल्यू निकालना है। तो जब थ्री फोर्टी थ्री का क्यूब कितना होता है, सेवन होता है, राइट। कुछ नहीं, बस वैल्यूज डाल दो। अब cube root of x यानी कि cube root of three forty three minus y यानी ten upon three into a की वैल्यू आ गई सेवन, तो a square is forty nine, correct. अब इसको सॉल्व करो। अब जब फॉर्मूला डालोगे तो cube root of three forty three minus y ten upon three a square is forty nine. इसको अब आपको सॉल्व ही करना पड़ेगा। तो cube root three forty three का seven, seven minus ten upon one forty seven. ये आपका आ गया one zero two nine minus ten upon one four seven. तो ये आपका आ जाएगा one zero one nine, right, और वन फोर सेवन। तो वन फोर सेवन को वन ज़ीरो वन नाइन से अगर आप डिवाइड करते हो तो आपको जो आंसर मिलेगा ना वो सॉल्व भी हुआ हुआ है सिक्स पॉइंट नाइन थ्री। तो आपको जो आंसर मिल रहा है वो क्या मिल रहा है, six point nine three. Check कर लो आप, यही आंसर आ रहा होगा सेम। और लेने हैं एग्जाम्पल्स या और समझना है तो आप और भी ले सकते हो, आप कोई भी डिजिट ले लो, ठीक है। आपने सपोज ले लिया, हम्म, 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 आपने ले लिया फाइव हंड्रेड एंड सिक्सटीन, ठीक है, या आपने कोई बड़ी डिजिट भी ले लिया, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आप छोटी डिजिट लो, आप बड़ी डिजिट भी लेके देखो। लेकिन अगर आप कहो कि आप फाइव सिक्स डिजिट को भी इसी मेथड से लगा सकते हो तो नहीं, क्योंकि आपको इतने तो क्यूब्स ही नहीं याद है ना। अगर आपको क्यूब्स याद है then it will be easy for you to do this method, but अगर आपको क्यूब्स ही नहीं याद है तो आप कैसे कर पाओगे। मोस्ट प्रोबेबली वन से टेन तक भी आ, सबको याद नहीं होते, तो बहुत इंपॉर्टेंट है आपका कि आपको क्यूब्स आने चाहिए, एटलीस्ट वन से ट्वेंटी तक के तो आने ही चाहिए, ठीक है। तो अब देखो, ये देख लो फाइव हंड्रेड एंड सिक्सटीन, यानी इसको मैंने ब्रेक किया ऐसे five hundred and twelve plus four, right. तो ये क्यूब बन रहा है, किसका बन रहा है, एट का बन रहा है, ठीक है। अब फॉर्मूला जो मैं अप्लाई करना है उसमें क्या करना है, एक्स प्लस वाई है, ये एक्स है मेरा और ये वाई, ठीक है। तो कुछ नहीं, जल्दी से निकाल दो, एक्स यानी five hundred and twelve plus Y यानी फोर अपॉन थ्री। ए की वैल्यू कैसे निकालेंगे, पता है ना, ए की वैल्यू निकालने के लिए क्या करते हैं, A is equal to cube root of x. Cube root of x यानी क्यूब रूट कितना है, फाइव हंड्रेड ट्वेल्व, तो एट की वैल्यू कितनी आ गई, ए की वैल्यू एट आ गई, ए स्क्वायर की कितनी आ गई, सिक्सटी फोर आ गई, करेक्ट, फोर वन सिक्स, ठीक है। अब इसको सॉल्व कर लो, जब इसको सॉल्व करोगे आप, यहीं पे सॉल्व करती हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए, ठीक है। तो अब cube root of five hundred twelve is eight plus one upon three into sixteen forty eight, right. Take LCM, या तो एलसीएम ले लो, और एलसीएम ना लो तो भी एक बेटर तरीका है कि आप आ, क्या कहते हैं वन अपॉन फोर्टी एट को डेसिमल में लिख लो। किसको, वन अपॉन फोर्टी एट को। तो फोर्टी एट को जब डेसिमल में लिखना है आपको तो zero right four two ninety six तो कितना आ रहा है? ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू आ रहा है। तो ये कितना आ गया? एट पॉइंट ज़ीरो टू आपका cube root निकल आया non perfect number five hundred and sixteen का। Check the answer you will get the same answer eight point zero two approximately इसकी value five hundred and fifteen point something आएगी, जो राउंड ऑफ़ होकर फाइव हंड्रेड एंड सिक्सटीन हो जाएगी। तो इस तरीके से हम किसी भी नॉन perfect cube root को निकाल सकते हैं। बट अगर वही digit five to six digits में दे रखा है वो नंबर तो आपके लिए ये मेथड अप्लाई करना डिफ़िकल्ट होगा। इसके लिए मैं आपको दूसरी वीडियो दूंगी जिसमें आप किसी भी बड़ी से बड़ी डिजिट का भी नॉन परफेक्ट निकाल सकते हो। तो अगर आपको मेरी वीडियो और मेरा कॉन्सेप्ट समझ में आया हो तो like, share and subscribe. Thank you.